पहाने परिश्रम ही धन है सुन्दर पूर गाउं में एक किशन रहता था उसके चार बेटे थे वे सभी आलसी और निकम्बे थे जब किशन बुढ़ा हुआ तो उसे बेटों की चिंता सताने लगे एक बार किशन बहुत बिमार पड़ा मिरत निकट देखकर उसने चारो बेटों को अपने पास बुलाया उसने उन चारों को कहा मैंने बहुत सा धन अपने खेत में गाड़ रखा है तुम लोग उसे निकाल लेना इतना कहते कहते किशन के प्राण निकल गए पिता का क्रिया करम करने के बाद चारों भाईों ने खेत की खुदाई सुरू कर दे उन्हों ने खेत का चप्पा चप्पा खुब डाला पर उन्हें कहीं धन नहीं मिला उन्हों ने पिता को खुब कोसा वर्षा रितु आने वाली थी किसान के बेटों ने उस खेत में धान के बीज बो दिये वर्षा का पानी पाकर पौधे खुब बड़े उस पर बड़ी बड़ी बाने लगे उस साल खेत में धान की बहुत अच्छी फ़सल हुए चारो भाई बहुत खुस हुए अब पिता की बात सही अर्थ उनको समझ में आ गया उन्होंने खेत की खुदाई करने में जो परिस्रम किया था उसी से उन्हें अच्छी फ़सल मिली इस प्रकास्रम का महतु समझने पर चारो भाई मन लगा कर खेती करने लगे सीख परिस्रम ही सच्चा धन है